वीडियो को चालू करने से पहले हमें देखना है cpap मशीन के बारे में। सेकंड वाला जो पिक्चर देख रहे हैं आप, यही है cpap मशीन और इसको किस प्रकार से पेशेंट के मुंह पर लगाया जाता है ये आप फर्स्ट वाले पिक्चर से देख सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गई मशीन की पिक्चर की बात। अब हम बात करते हैं ये जो मशीन है इसका यूज़ आखिर किया का क्यों जाता है। cpap का फुल फॉर्म होता है कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। ठीक है, मतलब ये एयरवे है, एयरवे पर यदि आपको कंटिन्यू पॉजिटिव प्रेशर बनाए रखना है तो इसके लिए जो मशीन यूज़ की जाएगी उसी को हम कहते हैं cpap, जिसका पिक्चर हम देख चुके हैं। इसका प्रयोग क्यों किया जाता है, कहाँ पर किया जाता है, ये सारी बातें हमको जानना होगा। cpap एक प्रकार का ट्रीटमेंट की मेथड होती है जो ऐसे पेशेंट के लिए की जाती है जिनको ब्रीथिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है जब वो लोग सोते हैं तो। ठीक है, स्लीप एपनिया जिसको हम कहते हैं, इसमें जब लोग सोते हैं तो उनको सांस लेने में दिक्कत जाती है, तो ऐसे लोगों को ही ये मशीन लगाई जाती है। ये मशीन यूज़ करती है माइल्ड एयर प्रेशर को। ठीक है, इससे क्या होता है, जो एयरवेज रहते हैं हमारे नाक का जो एयरवेज है, रास्ता है, वो ओपन रहता है और हमको ईज़िली सांस लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं जाती है। दूसरी बात ये है, जो इन्फेंट्स होते हैं, बच्चे रहते हैं, जिनके लंग जो है अभी पूरी तरह से, फेफड़े पूरी तरह से डेवलप नहीं हुए हैं, उनके लिए भी ये मशीन बहुत ही कारगर होती है। ठीक है, ये क्या काम करती है, ये मशीन एयर को ब्लो करती है बेबी की नोज़ के माध्यम से, ताकि उसके जो लंग है ना उसमें हवा भरी जा सके। और दूसरी बात ये है, और ये जो ट्रीटमेंट है ना खास करके उपयोगी रहता है कोविड नाइन्टीन के पेशेंट को लेकर के, क्योंकि हमने देखे हैं लोगों को ऑक्सीजन लेने में कितनी तकलीफ़ जाती है और ऑक्सीजन जैसी सप्लाई बंद होती है उनकी डेथ हो जाती है। कोरोना के मरीजों के लिए खासकर इसको ईजाद किया गया है। इसके अलावा लंग हमारे डैमेज नहीं होते हैं और जो इन्फ्लेमेटरी इफ़ेक्ट होता है ना हमारे लंग में, जलन जैसी जो होती है, उसको भी रोकने का काम करती है ये मशीन। तो अभी तो हमने cpap के बारे में देखे हैं, अब हम देख लेते हैं उस मशीन का एक नया ऑप्शन। ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं यही है जीवन वायु उपकरण और ये हैं डॉक्टर खुशबू राखा, असिस्टेंट प्रोफेसर, जिन्होंने इस डिवाइस की खोज की है। इसी के बारे में हमको जानना है कि ये क्या है, क्या क्या इसके यूज़ हैं और ये जो डिवाइस है cpap को रिप्लेस करती है, मतलब उसकी कुछ कमियां थीं जिसके चलते चलते इस डिवाइस को लाया गया है।
अब इसकी कुछ कमियां देख लीजिए। आपने जो सी पी ए पी का चित्र देखे हैं, ये चलता है बिजली से। पहली बात तो यही है कि इसके लिए हमें बिजली की ज़रूरत पड़ती है। दूसरी बात ये है कि अभी जो नई डिवाइस खोज की गई है, ये ऑक्सीजन के सिलेंडर से भी इसको हम जोड़ सकते हैं और ऑक्सीजन की पाइपलाइन से भी इसको जोड़ा जा सकता है। मतलब हम इस डिवाइस को दोनों तरीके से जोड़ सकते हैं और इसके बाद यहाँ से जो ऑक्सीजन प्राप्त होगी उसको हम मरीज तक भेज सकते हैं उसकी नोज़ के माध्यम से। और जिस हिसाब से इन्होंने इसमें नया जो फीचर ऐड किया है ना कि ये बिजली से इसको चलाने की ज़रूरत नहीं है, तो अभी हम कितने एग्जाम्पल देखे हैं न्यूज़ में, कभी गुजरात में आग लग गई, बिजली की सप्लाई बंद हो गई और कितने सारे मरीजों की डेथ हो गई है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हम देख चुके हैं। तो उस कंडीशन में तो ये जो जीवन वायु है ना, बहुत कारगर साबित होने वाली है, ठीक है। और ऐसा कहा जाता है ये लीक से प्रूफ है और लो कॉस्ट वाली C P A P delivery system है। इसको डिज़ाइन किया गया है 22 M M C P A P close circuit tube के लिए, लेकिन इसको आप कस्टमाइज कर सकते हैं जैसा आपका ट्यूब का साइज है। दूसरी बात यह है, पावर फेलियर होने के दौरान इसका आप यूज़ करते हैं सेफली, ठीक है, ट्रांसपोर्ट पेशेंट के लिए। इसके अलावा इसमें और भी बहुत अच्छी बात यह है कि इसमें वायरल फ़िल्टर यूज़ किया गया है, जिसकी एफिकेसी है 99.99%। ये जो वायरल फ़िल्टर है ये इंश्योर कर लेता है कि एयर अपने साथ में कोई भी प्रकार के पैथोजन को वायर वातावरण से लेके नहीं जाएगी और आपके शरीर में उनको घुसने नहीं देगी। वायरल वगैरह को रोकने का ये काम करता है, ठीक है। इसको बनाया गया है थ्री डी प्रिंटिंग की सहायता से और मशीन की सहायता से इसकी टेस्टिंग भी हो सकती है। अब यदि हम प्रेशर की बात करें तो jeevan vayu can deliver high flow oxygen 20 से लेकर के 60 L P M litre पर, एल पी एम मतलब होता है लीटर पर मिनट, ठीक है। जबकि कंटिन्यूस पॉजिटिव प्रेशर को ये मेंटेन कर सकती है अप टू 20 सेंटीमीटर एच टू ओ। इसके अलावा इसमें हमें एक वर्ड देखने को मिलेगा F I O two, the fraction of inspired oxygen. इसका मतलब ये होता है कि कोई व्यक्ति परसेंटेज या फिर कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन को जितना इनहेल करता है, अपने अंदर लेता है, उसी को कहा जाता है एफ आई ओ टू। अब हमने इसका कंटिन्यू पॉजिटिव प्रेशर भी देख लिए हैं। अब हम बात करते हैं इसके डिज़ाइन की। तो ये जो एफ आई ओ टू है of above forty percent with PEEP, मतलब positive end expiratory pressure of 5 से 20 सेंटीमीटर एच टू ओ, इतना ये मेंटेन करके रख सकती है।